Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूँ Silky और आप देख रहे हो Silky's Beauty. गाइस, हम सभी चाहते हैं कि हमारी स्किन बिल्कुल फ्लॉलेस हो, हमारे चेहरे पर बिल्कुल दाग धब्बे ना हो। पर कभी-कभी क्या होता है, पिंपल्स के वजह से या धूप में जाने से हमारी स्किन टैन हो जाती है, जिसके वजह से हमारे कलर जो है डाउन होते चले जाते हैं। पर हम क्या चाहते हैं कि हमारी स्किन बिल्कुल क्लियर, क्रिस्टल क्लियर हो और एक फ्लॉलेस साइन देती हुई हो। तो गाइस, आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिसे यूज़ करके आपके स्किन पर बिल्कुल ही एक कोरियन जैसी चमक आने वाली है। सो चलिए देखते हैं ये रेमेडी प्रिपेयर कैसे करते हैं। इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने सबसे पहले बेसन लिया है। आपको क्या करना है, आप दो चम्मच बेसन लोगे। ये देखो, ये मेरी टीस्पून है, आप उसी के अकॉर्डिंग लोगे। ये मैंने दो चम्मच यहाँ पर बेसन लिया है क्योंकि बेसन एक नेचुरल क्लींजर है जो हमारे स्किन की टैनिंग को दूर करती है और दाग धब्बों को भी दूर करती है। ये देखो, ये मैंने दो चम्मच जो है वो मैंने बेसन ले लिया है। और आपसे मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। अब हमें इसमें सेकंड इंग्रेडिएंट्स मिक्स करनी है, वो है ये दही, जिसे हम कर्ड योगर्ट भी कहते हैं। दही मैंने अपने घर में जमी हुई दही ली है और इसे मैंने फेंट लिया है, तो आप भी इसे थोड़ी सी फेंट लोगे और इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी लिक्विड होनी चाहिए। ये देखो, ये मैंने इसमें दो चम्मच मैंने दही डाला है। अब मैं इसे मिक्स करूँगी। अगर ये थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी तो मैं इसे और थोड़ी पतली करूँगी। ये देखो, ये मैंने इसमें दो चम्मच बेसन में दो चम्मच मैंने दही डाला है। अब दही क्या करता है, दही जो है वो हमारे स्किन में एक नेचुरल ब्लीच की तरह काम करती है। दही में पाए जाने वाले लैक्टिक एसिड्स और अल्फ़ा हाइड्रोक्सी जो होते हैं वो डेड सेल्स को दूर करके न्यू हेल्दी सेल्स बनाने में भी हेल्प करती हैं। अब हमें इसमें एक थर्ड इंग्रेडिएंट्स मिक्स करनी है जो आप सभी के हमारे किचन में हमेशा ही अवेलेबल होती है, और वो है ये टर्मरिक पाउडर। इसे मैं सिर्फ एक चुटकी ले लूँगी। देखिए, मैंने बस एक चुटकी यानी कि एक पिंच ऑफ टर्मरिक मैंने लिया है। आप भी इतने ही डालोगे। और गाइस, ये मैं आपसे हमेशा कहती हूँ कि मैंने जो हल्दी यूज़ करती हूँ, ये मैंने कच्ची हल्दी को पीस करके पाउडर बनाया हुआ है। किचन की हल-, हल्दी जो होती है उसमें कलर मिक्स होती है, तो आप भी चाहो तो घर पे ही हल्दी प्रिपेयर कर सकते हो।
अब आपको क्या करना है, इसे मिक्स करना है। और गाइस आप वीडियो को लास्ट तक देखोगे क्योंकि इसे अप्लाई कैसे करना है ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। अभी आप इसमें देखोगे कि मुझे थोड़ी सी और दही मिक्स करनी है, बिल्कुल थोड़ी सी। अब ये इसमें मिक्स हो गई है। अब इसके लिए इस जो रेमेडी है इसे सबसे बेस्ट बनाने के लिए जो हमें सबसे लास्ट इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो है ये लेमन। अब लेमन आप एक टुकड़ा लोगे, ये मैंने देखिए एक टुकड़े लेमन को ही यूज़ करा है। ये लेमन के जूस को आपको लेना है, सीड्स आप बाहर कर दोगे। नींबू जो होता है वो हमारे चेहरे को ग्लो बढ़ाने के लिए, दाग धब्बे को दूर करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। आप देखो मैं लेमन की जूस इसमें डाल रही हूँ, बस थोड़ी सी आपको लेमन जूस डालनी है। नींबू जो है वो हमारे स्किन से दाग धब्बों को दूर करेगा क्योंकि विटामिन सी सबसे ज़्यादा लेमन में ही पाई जाती है। विटामिन सी, फास्फोरस और कार्बोहाइड्रेट जैसे गुण पाए जाने के कारण ये एंटी फंगल भी होती है और आपके स्किन से जितने भी तरह के दाग होते हैं ना वो सारे को ये दूर करती है। अब आपकी ये रेमेडी बनकर तैयार हो गई है। अब आप इसे रेगुलर सेवन वीक तक आप यूज़ करोगे, आप इसे अपने फेस पे लगाओगे और थर्टी मिनट्स तक बिल्कुल ड्राई होने दोगे। जब ये अच्छे से सूख जाएगी ना तो आप इसे नॉर्मली टैप वाटर की हेल्प से धो करके साफ़ करोगे। ये देखो आपको ऐसे ही इसे अप्लाई करना है अपने फेस पे और 30 मिनट तक लगे रहने देना है। जब ये सूख जाए तो आप इसे हटा दोगे। सो गाइज़ ये थी मेरी आज की वीडियो। सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। So thanks for watching, see you in next video, bye bye.